बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा ने कारकरताओं से कहा है कि विधान सभा और लोगसभा चुनाव के लिए तयार रहें। इस दौरान शर्मा ने कॉंग्रेस को आड़े हाथ हो लिया और कहा कि कॉंग्रेस छलकपट की राजनीती करती है। उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस में क्या बुराई है ये तो उनको ही खोजना पड़ेगा। लेकिन कॉंग्रेस के खून में जो जीन्स है वो फूट डालो राज करो के जीन्स है। किन-किन बातों पर लोगों को भड़काया जा सकता है, ये कॉंग्रेस के खून में हैं, और इसी आधार पर वे राजनीती करते हैं। कॉंग्रेस के अंदर कॉन सी बुराई है ये तो उनको ही खूजना पड़ेगी, लेकिन कॉंग्रेस के खून में जीन से जरूर हैं, वो जीन से फूट डालो, राज करो। किन-किन बातों पर लोगों को भढ़काया सकता, ये उनके खून में हैं, और इसी आधार पर वो राजनीती करते हैं, जूट, चल, कपट, ये बुजर राजनीती करते हैं, जो इस देश अब स्विकार नहीं कर सकता, देश ने उनको देख लिया गंबीरता और गहराई के सा वहीं बीजेपी के पूर्व विदायक आरडी प्रिजापती के OBC महासबा में लगातार उनके खिलाब बयान बाजी करने पर उन्होंने कहा कि हमारी नैतिक जिम्मदारी है कि इस तरह की विद्वेश वैलाने वाली बातें ना हो, ये सब एक योजनावत तरीके सी किया जात और राजनीती चमकाने के लिए लोग ऐसा करते हैं, ये भी फूट डालो राज करो वाली नीती का ही एक हिस्सा है, जबकि भारती जन्ता पार्टी सबका साथ सबका विकास के आधार पर कारे करती है देखिये इसके बारे मेरा कहना है, कोई मेरे बारे में कोई कुछ के मुझे इसकी चिन्ता इसलिए नहीं होती, मैं उनका सम्मान करता हूँ और मैं सबका सम्मान करता हूँ हम सब लोग भारती जनता पार्टी का में प्रदेश का अध्यक्षू मेरी जिम्मेदारी है मेरी नेतिक जिम्मेदारी है कि मेरे छित्र में इस प्रकार के बिद्धोय स्पहलाने वाले जो लोग है वो इस प्रकार की चीजें न हो सबका साथ, सबका विकास, सबके विश्वास के मंतर पर हम काम करते और आज हमें गर्व है इस बात का कि मानि प्रधान मंतरी मोदी जी के नितरत में हर समाज वर्ग को साथ लेकर मानि मुक्टमंत्री सिवरा सिंग चोहान के रित्तरत में हर समाज वर्क को साथ में लेकर के हम काम करने बने लोगे हैं